हाय GEMINI मिथुन राशि, कैसे हैं आप सभी? स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पे। आज हम आपकी NOVEMBER MONTH की रीडिंग करने वाले हैं। देखेंगे NOVEMBER का महीना आप सभी के लिए कैसा रहने वाला है, क्या आ रहा है इस महीने आप सभी के लिए, और डिवाइन की तरफ से इस मंथ के लिए आपके लिए क्या गाइडेंस है जो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है। इससे पहले कि आपकी रीडिंग को मैं स्टार्ट करूँ, जितने भी मेरे व्यूवर्स हैं आप सभी का मैं स्वागत करती हूँ मेरे चैनल पर। फ्रेंड्स, अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल सके। personal reading कराना चाहते हैं तो personal reading paid है, उसकी सारी इन्फॉर्मेशन आपको whatsapp पर मिल जाएगी। whatsapp नंबर दिया जा चुका है, उस पर आप सिर्फ मैसेज कर सकते हैं। कॉल्स अलाउ नहीं है, कॉल्स पिक नहीं की जाती है तो प्लीज़ कॉल्स मत कीजिएगा। <clears throat> तो चलिए GEMINI मिथुन राशि स्टार्ट करते हैं आपकी रीडिंग। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं सभी, अ, स्प्रेड ओपन कर लूँगी। अगर आपको शफलिंग पसंद है देखना, स्प्रेड निकालते हुए देखना पसंद है तो आप देख सकते हैं, अदरवाइज़ आपके पास ऑप्शन है, आप वीडियो को थोड़ा सा स्किप भी कर सकते हैं। <clears throat> GEMINI मिथुन राशि NOVEMBER MONTH, ओम नमः शिवाय। Rest and rejuvenation, beautiful card, nice. Bottom of the deck है आर, uh, fourth chakra, archangel Raphael. Hmm. GEMINI मिथुन राशि NOVEMBER MONTH, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। The fool, wow, यहाँ से भी मुझे यही वाइब्स मिली थी। चलिए मैं लास्ट में बताऊंगी क्योंकि कुछ लोग स्किप भी कर सकते हैं। बॉटम ऑफ द डेक है सन। हम्म, के एस्ट्रोलॉजिकली देख लेते हैं। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। GEMINI मिथुन राशि, मिथुन राशि NOVEMBER MONTH. Okay, one card please.
The 10th house, your achievements in status in the outside world. Hmm. Bottom of the deck है 12th house. This is the area of your life that is overwhelming. You yield to a greater cause or power. <clears throat> GEMINI, मिथुन। ओम नमः शिवाय। GEMINI, मिथुन राशि, NOVEMBER MONTH. Your hard work is paying off. Hmm. Okay. Bottom of the deck है a time for healing, rest and rejuvenation. Right. Hmm. Tarot से देख लेते हैं आपके लिए। GEMINI, मिथुन राशि, NOVEMBER MONTH. क्या है NOVEMBER MONTH में मिथुन राशि के लिए? Hermit, Nine of Cups, Two of Swords, this Hermit is here, Six of Pentacles. Okay, <laughs> cards गिरने वाले थे अभी। Of Cups, hmm, Star, Seven of Swords. Okay, bottom of the deck है rebirth. हाँ, गाइडेंस देख लेते हैं आपके लिए।
हम्म वाह हम्म the miser, morality, hmm clinging to the past, ये आपकी गाइडेंस है और बॉटम ऑफ द डेक है going with the flow. Okay my dear GEMINI, ये बहुत ही ज़्यादा ना करियर टाइप ऑफ रीडिंग लग रही है मुझे, क्योंकि यहाँ पर मेन फोकस में भी जो आया है एस्ट्रोलॉजिकल इम्पैक्ट भी जो पड़ रहा है वो टेंथ हाउस है आपका, जो आपकी अचीवमेंट्स को, आपके स्टेटस को, आपके <clears throat> अर्निंग्स को, आपके करियर को बेसिकली बताता है। लेकिन ये आपका कोई भी एरिया हो सकता है, क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो अपने हिसाब से देखिएगा, अपने ही सिचुएशन में इसको कनेक्ट करने की कोशिश कीजिए तो आपको यहाँ से आंसर्स मिल जाएंगे, ठीक है, रीडिंग के। अगर मैं बात करूँ ना GEMINI, आप अपनी तरफ से ना अपना कुछ वक्त से हंड्रेड परसेंट, मैं कहूँगी हंड्रेड एंड वन परसेंट दे रहे हो, ठीक है, बहुत मेहनत कर रहे हो किसी एरिया को लेकर के, बहुत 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 ज़्यादा एफर्ट्स डाल रहे हो अपनी तरफ से, लेकिन यहाँ क्या दिखाई दे रहा है, आप फिर भी डीमोटिवेटेड हो रहे हो, बहुत ज़्यादा लो एनर्जीज में जा रहे हो। दी हर्मिट कार्ड, ये जो आपके लिए NOVEMBER MONTH की रीडिंग आ रही है, अभी स्टार्टिंग की बात कर रही हूँ जस्ट, ये आपका रहेगा अम, <clears throat> शुरू के हफ्ता दस दिन लगा लीजिए, ठीक है। आपको बोला जा रहा है कि सबसे पहले तो अपने पर डाउट करना बंद कर दो, अपने पर डाउट करना बंद कर दो, अपने काम पर डाउट करना बंद कर दो, अपने एबिलिटीज़ पर डाउट करना बंद कर दो, सेल्फ डाउट्स नहीं करने हैं, अपनी वर्थ को समझना है, अपने कॉन्फिडेंस को लो नहीं करना है, नेगेटिविटी के अंदर नहीं जाना है, ठीक है। यहाँ पर आपको यही बोला जा रहा है और आपको बोला जा रहा है आप जितनी मेहनत कर रहे हो, यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आप मेहनत कर रहे हो और आप थक भी गए हो, आप अपनी तरफ से अपना पूरा, जैसे कहते हैं ना कि पोषण देना, लेकिन आपको उतने आउटकम देखने को नहीं मिल रहे हैं, खासकर आपके मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में, या मैं कहूँगी आपके प्रैक्टिकल वर्ल्ड में जो आपका करियर होता है, ठीक है, वहाँ पर भी आपको ज़्यादा देखने को नहीं मिल रहा है। मे बी आपने अपनी इमोशनल साइड पर ज़्यादा फोकस करा कुछ समय पहले, ठीक है, जिस वजह से कि आपका जो प्रैक्टिकल लाइफ है या फिर आपकी जो करियर लाइफ है वो बहुत इफ़ेक्ट हुई है।
तो खैर कहने की बात यही है कि आपको डाउट्स नहीं लाने हैं, सब बहुत अच्छा चल रहा है और अब आपको बोला जा रहा है your hard work is paying off. ये चीज़ आपको अपने माइंड में रखनी है, इस पर आपको फोकस करना है कि जो आपको अपने आप को ये एफर्मेशंस देनी है कि जितनी मेहनत मैंने करी है, जो मेहनत मैं कर रहा हूँ अपनी लाइफ में या कर रही हूँ अपनी लाइफ में, जिस भी एरिया को लेकर के, उसका आउटकम मुझे डेफिनेटली देखने को मिलेगा। क्योंकि यहाँ पे नाइन ऑफ कप्स की भी ऊर्जा है हमारे पास, जो कि विश फुलफिलमेंट को दिखा रहा है। और आपको ये दिखाया जा रहा है कि मैं शुरू के अगर हफ्ता दस दिन को छोड़ दिया जाए, वहाँ थोड़ा आप नेगेटिव हो रहे हो। आ, मैं हफ्ता भी मुश्किल से ही बोलूँगी, कुछ लोगों के केस में हफ्ता से दस दिन होगा, ठीक है, वन वीक से टेन डेज, लेकिन जल्दी ही आपको उसके रिजल्ट्स देखने को मिल जाएंगे। जल्दी ही आप उन रिजल्ट्स को लेकर के, जिस एरिया को लेकर के आपने बहुत मेहनत करी है, खासकर करियर, ठीक है, उनके रिजल्ट्स को लेकर के आप यहाँ पर मुझे इंजॉय करते हुए नज़र आ रहे हो, वो सेटिस्फेक्शन आपके अंदर नज़र आ रही है। क्यों? क्योंकि आपको उसका वो रिजल्ट मिल रहा है अब। लेकिन आपको यहाँ पर बोला जा रहा है डिससेटिस्फेक्शन नहीं लेकर आना। फिर भी हो सकता है कुछ लोगों को वो भी कम लगे, कुछ लोगों के केस में ये भी हो सकता है कि आपको ऐसा लगे कि नहीं मैंने तो अपनी तरफ से दिया, अभी भी कुछ कमी है, या अभी भी पूरी तरह से मुझे वो मेरा रिजल्ट नहीं मिला देखने को। तो आपको बोला यहाँ पर यही जा रहा है कि ऐसी सोच में आपको नहीं आना है, जो आपको मिल रहा है ना उसे एंजॉय कीजिए, बहुत ज़्यादा फ्यूचर ओरिएंटेड नहीं होना है। क्योंकि यहाँ पर कहना है माइजर, माइजर की ऊर्जा है जो कि ये बता रही है नेगेटिविटी आपके पास है, आ रहा है, है ऑलरेडी, ठीक है। ये अगर कार्ड अगर आप देखेंगे फिर भी ये इंसान ना बहुत कंजूसी दिखा रहा है, बहुत कंजूस वाइब्स आ रही हैं, बहुत ही ज़्यादा इनसिक्योर फील हो रहा है अपनी चीज़ों को लेकर के, या कमी सी नज़र आ रही है। आपको बोला जा रहा है कि एक तो ये भी मैसेज है आपके लिए यहाँ पर कि अपने हार्ट को ना थोड़ा ओपन कीजिए, थोड़ा अपने अंदर कंपैशन को लेकर के आइए, लोगों के साथ उस चीज़ को बांटिए। मे बी आपकी लाइफ में इस चीज़ की थोड़ी सी कमी है कुछ लोगों की लाइफ में, मैं सभी की लाइफ में नहीं बोलूँगी क्योंकि एक जनरल रीडिंग है, तो जिनके साथ ये चीज़ सिचुएशन फिट हो रही है ना वो ही लें कि आपके पास आता है लेकिन आप थोड़ा कंजूस <laughs> वाइब्स में आ जाते हैं, या आप कहते हैं नहीं ये इतना इनफ नहीं है, जब इतना आएगा तब कर देंगे, या उस बारे में शायद आप सोचते भी नहीं हैं, नहीं भी सोचते हैं या सोचते भी हैं लेकिन करते नहीं हैं। तो आपको बोला जा रहा है थोड़ा सा डोनेट ज़रूर कीजिए, जो भी आपकी इनकम जितना भी आप कमाते हैं, मैं कह रही हूँ ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा भी कमाते हैं तो उसमें से कुछ हिस्सा नीडी पर्सन को ज़रूर दें। मैं यहाँ पे मंदिर में दान देने के लिए नहीं बोल रही हूँ, ठीक है, मैं किसी नीडी पर्सन की हेल्प करने के लिए बोल रही हूँ। अभी आप चाहे वो मनी वाइज हेल्प कर रहे हैं या उनको कोई चीज़ दिला करके हेल्प कर रहे हैं बेसिकली, और ये मैटर करता है बहुत ज़्यादा कि आप वाकई में दे किसको रहे हैं। एक तो होता है ना कि हाँ हमें बोला गया था, हमने डोनेट कर दिया, हमने मदद कर दी, अभी वो बंदा आगे क्या कर रहा है ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है माय डियर, ये भी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है। तो ये देख कर के कीजिए कि वाकई में आप जिसकी हेल्प कर रहे हैं ना उसको मदद की ज़रूरत है भी कि नहीं। वो उन चीज़ों को जो भी आपने उसकी मदद के लिए दिए हैं, जो भी जिस तरीके से भी आपने उसकी मदद की है, कहीं वो उन मदद का गलत फ़ायदा तो नहीं उठा रहा है, कहीं किसी को नुकसान तो नहीं पहुंचा रहा है उन चीज़ों से। किसी का पेट भरना बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो आई होप आप समझ गए हैं मेरी बात। तो ये बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत है। जितना भी आप अर्न कर रहे हैं, आपको बोला जा रहा है उसमें से कुछ हिस्सा जो है या जितना भी आपका मन मानता है या दिल, दिल कहता है उसे ज़रूर डोनेट कीजिए। और ये थॉट मत लाइएगा कभी भी, ये याद रखिएगा। मैं ये नहीं कहूँगी कि आप आज दे रहे हैं इतना तो टेन <laughs> मल्टीप्लाई होकर के आपके पास आएगा, दस गुना मल्टीप्लाई आपके ऊपर आएगा पास। नो, अगर ये थॉट ये इंटेंशन से दे रहे हो तो मत ही दो, ठीक है, क्योंकि उसका कोई फ़ायदा है नहीं। तो आपको सिर्फ यही बोला जा रहा है, इंटेंशंस प्योर होनी चाहिए। इंटेंशंस क्या होनी चाहिए कि मुझे इस महीने किसी की मदद करनी है या मुझे एवरी मंथ किसी की मदद करनी है, किसी ज़रूरतमंद की मदद करनी है, ठीक है। क्योंकि ये एक नेचर होनी चाहिए, क्योंकि जिस तरीके से डिवाइन ने हमें यहाँ पे भेजा है ना एक दूसरे की मदद करने के लिए, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मैं अगर रीडिंग यहाँ पे कर रही हूँ, अगर आपको गाइडेंस दे रही हूँ, तो ये भी मैं एक तरह से आपकी मदद कर रही हूँ। आप में से कुछ लोगों की चलिए मदद कर रही हूँ जिनके साथ भी ये रेजोनेट हो रही है या उनकी ये गाइडेंस को फॉलो करके अगर वो अपनी लाइफ में चेंजेस लेकर के आते हैं तो। तो जिस तरीके से भी आप मदद कर सकते हैं किसी की नीडी की, वो ज़रूर कीजिए। लेकिन यहाँ पे फाइनेंशियली आ रहा है, अगर आपको फाइनेंशियली सेटिस्फेक्शन कहीं नहीं फील हो रही है तो पहली बात तो अपने माइंडसेट को यहाँ पे चेंज कीजिए, ऐसा कुछ है नहीं। और दूसरा यहाँ पर आपको बोला जा रहा है थोड़ा सा शेयरिंग कीजिए, ठीक है, शेयर करना है आपको जो भी है आपके पास, बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं, थोड़ा ही सही, लेकिन कीजिए ज़रूर। फिर वो तब्दीली आप अपनी लाइफ में आते हुए देखेंगे, क्योंकि जहाँ आपकी नेचर बदल रही है, जहाँ आपकी सोच बदल रही है, जहाँ आपकी इंटेंशंस प्योर हो रही हैं, वहाँ फ्रूट्स डेफिनेटली देखने को मिलेंगे। लेकिन सेटिस्फेक्शन मत रखिए, कुछ ना कुछ है with the two of swords, ठीक है, उलझन है आपके माइंड में, किन्हीं किन्हीं ऐसी सिचुएशन में या दो सिचुएशन में या कहीं ऐसी जगह पे स्टक हैं आप जहाँ डिसीज़न आपको लेना है। आ, कोई ना कोई टू पार्ट्स हैं, कोई टू पर्सनस हो सकते हैं या कोई कुछ ना कुछ है आपकी लाइफ में कि जिस वजह से आप थोड़ा कंफ्यूज हो रहे हैं, आपको समझ में नहीं आ रहा कि किस ओर आगे बढ़ना है। ये सिचुएशन मुझे यहाँ पर बता रही है। तो आपको बोला जा रहा है यहाँ पे मेंटली अपने आप को पहले तो शांत करने की यहाँ पे ज़रूरत है। ऑल इन ऑल पूरा आपके लिए यहाँ पे जो मैसेज आया है ना, रेस्ट एंड रिजुविनेशन का आया है। 19 नंबर का कार्ड है, one plus nine is equal to ten, ठीक है, ten ending plus one beginning. अगर आप अपनी लाइफ में कुछ अच्छा शुरू करना चाहते हैं ना, उसके लिए पहले तो अपने आप को शांत कीजिए, डिवाइन से जुड़िए, अपने आप को प्योर कीजिए, अपनी इंटेंशंस को प्योर कीजिए। मैं ये नहीं कह रही आप इम्प्योर, आप में प्योरिटी नहीं है, आप प्योर हैं डेफिनेटली। ये एक जनरल रीडिंग है, जिनके साथ कनेक्ट हो रहा है वो लीजिए, लेकिन मेडिटेट आपको ज़रूर करना है। और आपको बोला जा रहा है बहुत ज़्यादा हार्ड वर्क आप कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा, थोड़ा सा रेस्ट लीजिए, अपने आप को रिचार्ज कीजिए। रिचार्ज करने की यहाँ पे ज़रूरत है। डिवाइन पर विश्वास रखिए, वो आपके कर्मों का फल आपको देंगे। जो कर्म आप कर रहे हो, your hard work is paying off, वो आपको डेफिनेटली मिलेगा रिवर्ट में। इम्पेशेंट मत होइए, अपने पर विश्वास कीजिए, अपने पर और डिवाइन पर डाउट्स मत लाइए। विश्वास करने का मतलब ये नहीं कि आपका नहीं मुझे तो डिवाइन पर विश्वास था लेकिन पूरा नहीं हुआ, या माने कि वो विश्वास नहीं था, क्योंकि जहाँ विश्वास होता है वहाँ डाउट्स नहीं आते हैं माय डियर। वहाँ सब्र आता है, वहाँ पेशेंस आता है कि हाँ डिवाइन मुझे देंगे। वहाँ आप एक टाइम लिमिट नहीं बांध देते, क्योंकि डिवाइन के साथ टाइम लिमिट नहीं चलता है कि ये रहा, ये टाइम पीरियड था, इसमें क्यों नहीं मिला मुझे। यहाँ यहाँ पे मैंने आपके हार्ट चक्रा को ओपन करने के लिए भी यहाँ पे मैसेज दिया। यहाँ पे हमारे पास <laughs> फोर्थ चक्रा आर्च एंजल रैफियल है, जो कि हार्ट चक्रा को डिनोट करते हैं। आपका हार्ट चक्रा ग्रीन कलर आपके लिए, ग्रीन कलर के साथ काम करना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। ग्रीन वेजिटेबल्स खाना, ग्रीन कलर को यूज़ करना अपनी लाइफ में। जो लेडीज़ हैं, जो फीमेल्स हैं, ग्रीन कलर की नेल पेंट यूज़ करिए। ग्रीन कलर को जितना यूज़ हो सके, मेल्स हैं ग्रीन कलर को यूज़ कीजिए अपनी लाइफ में, ठीक है। ये कलर थेरेपी होती है, आपका हार्ट चक्रा हील होगा। मेडिटेशन कीजिए, चैंटिंग कीजिए हार्ट चक्रा की। यम, वाई ए एम, यम होता है बीज मंत्रा हार्ट चक्रा का, उसकी मेडिटेशन कीजिए। जहाँ आप ये मेडिटेशन करते हैं, जहाँ आप अपने लाइफ में वो बैलेंस लेकर आते हैं, आपकी लाइफ में वो खुशियाँ, वो कॉर्नुकोपिया, वो ब्लेसिंग्स, मैंने बोला ना जैसे कि मटेरियलिस्टिक, मटेरियलिस्टिक अबंडेंस आपकी लाइफ में आ रही है, कॉर्नुकोपिया, ये करियर वाइज, ये अबंडेंस, ये मनी वाइज, ये मटेरियलिस्टिक अबंडेंस वाइज, ये सबसे नंबर वन कार्ड होता है। इसमें हर चीज़ है, इवन इसमें गुड हेल्थ, एवरीथिंग।
तो यही आपको भी बोला जा रहा है, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ इनडिसीजन, कुछ ना कुछ ऐसे मोड़ हैं आपकी लाइफ में जहां आप स्टक हो अभी भी। तो आपको बोला जा रहा है मन को शांत कीजिए। अगर बहुत ज़्यादा दिमाग पर जोर लगाएंगे तो वहाँ स्टक रहेंगे। कुछ चीज़ें हैं आप अभी भी नहीं देख रहे हो, क्योंकि यहाँ पर अगर टू ऑफ स्वॉर्ड्स की बात करें, वहाँ यहाँ पर भी आंखों पे पट्टी है मोरालिटी में, यहाँ पर भी आंखों पर पट्टी है। तो पहले तो सेल्फ डाउट करना बंद कीजिए और अपने आप को लिमिट करना बंद कर दीजिए। जहाँ आप अपने आप को लिमिट करना और सेल्फ डाउट करना बंद कर देंगे, जहाँ आप कॉन्फिडेंस में आ जाएंगे, जहाँ आप डिवाइन पर ट्रस्ट करने लग जाएंगे, वहीं आपको वो राह भी दिख जाएगी। लेकिन उसके लिए आपको डिवाइन से कनेक्शन को बिल्डअप करना ज़रूरी है। आई मीन बिल्डअप तो आप कनेक्टेड होंगे, आप पूजा पाठ करते होंगे, लेकिन उसको और स्ट्रॉन्ग करना बहुत ज़रूरी है, ताकि वो आपको क्या कह रहे हैं उस चीज़ को सुनना। और कुछ लोगों के लिए यहाँ पे बहुत स्ट्रॉन्ग मैसेज है। एक तो ये दो रीजंस हैं आपकी लाइफ में, एक तो डोनेशन, डोनेशन ही मैं बोलूँगी किसी, या फिर मैं बोलूँगी किसी की मदद करना, किसी ज़रूरतमंद की मदद करना, उसके लिए अपने आप को ओपन कीजिए, क्योंकि यहाँ पे ना आपका हार्ट चक्रा ब्लॉक्ड है, आपने अपने आप को ब्लॉक कर रखा है, आप रेजिस्ट कर रहे हो चेंज लाने को ही, आप एक्सेप्ट नहीं कर रहे हो चीज़ों को, कुछ चीज़ों को। तो यहाँ पर बोला जा रहा है पहले तो अपने आप को ओपन कीजिए, तभी आप इस सिचुएशन से भी बाहर आ पाएंगे। और यहाँ पर है क्लिंगिंग टू द पास्ट, तो डिक्लटर करने की, क्लटरिंग करने की आपको ज़रूरत है। देखिए अपने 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 घर में देखिए, अपने किचन में देखिए, अपने ऑफिस में देखिए, अपने माइंड में देखिए, अपनी पूरी लाइफ में देखिए, जायज़ा लीजिए कहाँ पे क्या दिक्कत आ रही है, कहाँ पे कितना वेस्ट मटेरियल रखा हुआ है, ठीक है, क्या आप कितना वेस्ट आप सोचते हैं, कितना समय आप कहाँ बर्बाद कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसी चीज़ों को ना अपनी लाइफ से बाहर निकालने की ज़रूरत है, ख़ासकर बहुत पुरानी चीज़ें। कुछ लोग बहुत पुराने बर्तन अपने घर में रखते हैं, यूज़ नहीं करेंगे, लेकिन आ, उनके आ, अपनों ने दिया होता है, ठीक है, बड़ों ने दिया होता है, लेकिन यूज़ नहीं, तो माय डियर वो ब्लॉकेज क्रिएट कर रहे हैं। या तो आप यूज़ करें, नहीं तो किसी नीडी को दें, उससे आपके बड़े बुज़ुर्ग भी खुश होंगे, ये याद रखिएगा, जो इस दुनिया में नहीं है, अगर उन्होंने दिया है तो, ये मैं आपको बता रही हूँ, क्योंकि फ़िज़िकल वर्ल्ड की तो मैं बात ही नहीं कर रही, यहाँ तो हम ना समझ होते हैं, समझ तो हमें मेन वहाँ जाकर आती है जब हम उस वर्ल्ड में जाते हैं, ठीक है ना। तो यही आपको भी बताया जा रहा है, क्लिंगिंग टू द पास्ट. अपनी लाइफ में देखिए क्या चीज़ों की छींट, आ, मतलब छांटने की ज़रूरत है, क्या पास्ट को आप ढो करके चल रहे हैं, किन किन बैगेजेस को लेकर के चल रहे हो, क्या है आपकी लाइफ में, क्या पुराने कपड़े हैं, पुराने बर्तन हैं, पुरानी सोच है, पुरानी सिचुएशंस हैं, कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो आपको सर्व नहीं कर रही हैं, उन चीज़ों को लेकर के चले आ रहे हैं, कोई रिग्रेट्स लेकर के चले आ रहे हैं, किसी तरह के फियर्स को लेकर के चले आ रहे हैं, उन्हें रिलीज़ करना है, क्योंकि ब्लेसिंग्स आ रही हैं भाई आपकी लाइफ में। यहाँ पर सिचुएशन मुझे कहीं से भी प्रॉब्लम नज़र नहीं आ रही है, क्योंकि यहाँ पर ना रीबर्थ का जो मैसेज है ना, ये बेसिकली जजमेंट का कार्ड है। ये आपको यही बताता है कि पहली बात तो जितना कर्म आपने करा है ना, जितने एफर्ट्स आपने अपनी तरफ से डाले हैं, क्योंकि जनरल रीडिंग है तो किसी के कम है तो किसी के ज़्यादा है, उस तरीके से आपको वो रिजल्ट मिलेगा। भले ही अभी आपको दिखाई नहीं दे रहा है, क्योंकि यहाँ पे भी पट्टी है तो यहाँ पे भी पट्टी है। अपने पर डाउट करना बंद कर दो, डिवाइन पर विश्वास रखो, क्योंकि ये भी क्या कार्ड बताता है कि डिवाइन पर विश्वास करके आगे बढ़ना। कहीं ना कहीं क्रॉस रोड्स पर हैं आप अभी भी, आप डिसीजन नहीं ले पा रहे, मैं क्या करूँ, ठीक है। तो आपको डिवाइन पर ट्रस्ट करने के लिए यहाँ पर बोला जा रहा है। A time for a healing, यहाँ पर भी बॉटम ऑफ द डेक है। <clears throat> देखिए टाइम फॉर अ हीलिंग, और यहाँ पर क्या है, गोइंग विद द फ्लो, विश्वास रखना है, गोइंग विद द फ्लो रहना है, जो हो रहा है होने दीजिए, ठीक है। आप डेफिनेटली जो भी आपके, आपके एफर्ट्स रहे हैं वो यूजलेस नहीं होंगे, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास टेंथ हाउस है, आपके अचीवमेंट्स हैं। सिक्स ऑफ वॉन्ड्स की ऊर्जा मुझे यहाँ पर मिल रही है, सफलता, क्योंकि यहाँ पर बॉटम ऑफ द डेक हमारे पास सन की भी ऊर्जा है। जितना आप कर रहे हो ना, जो आपने कर्म करा है उतना आप डेफिनेटली पाओगे। सिक्स ऑफ पेंटिकल्स और रीबर्थ, ये जजमेंट का कार्ड ये यहाँ पर बता रहा है। तो डाउट्स मत करो अपने पर भी और डिवाइन पर भी, हम्म, वो आपके लिए ब्लॉकेज क्रिएट करेगा, आपकी लाइफ में ब्लॉकेज क्रिएट करेगा। ओम नमः शिवाय। और क्या मैसेजेस हैं आपके लिए? GEMINI मिथुन राशि, NOVEMBER MONTH, six chakra, archangel Metatron. <clears throat> आपकी इंटुएशन, आपकी, आपकी सिक्स सेंस, इनडिसीजन अगेन आ गया। <laughs> ट्रस्ट तो रखना पड़ेगा। डोर टू पर्सनल हीलिंग, ये तो भाई हीलिंग का टाइम है आपके लिए। Victory, bottom of the deck, या बॉटम ऑफ द डेक है victory. Door to personal healing and happening, इस महीने आपके लिए हीलिंग बहुत सारी आ रही है, तो अपने लिए समय निकालिए, थोड़ा रेस्ट कीजिए, रिजुविनेट कीजिए, मेडिटेट कीजिए, हीलिंग कीजिए, चैंटिंग्स कीजिए, वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाली है। स्पिरिट आपके साथ काम कर रहे हैं, ठीक है, किसी ना किसी तरीके से आपको मदद डेफिनेटली मिलेगी। अपने सेंसेस को फॉलो कीजिए, खासकर आपकी इंट्यूशन, आपकी फीलिंग, आपके सेंसेशंस, जो आप सेंस करते हो चीज़ों को, क्या फील हो रहा है आपको। फीलिंग अगर आपको अच्छी आ रही है तो डाउट मत कीजिए, आपको बोला जा रहा है, ठीक है। इनडिसीजन की यहाँ पर है, तो डेफिनेटली जहाँ आप डाउट्स लेकर आओगे ना अपनी लाइफ में, जहाँ आप स्टकनेस फील करोगे, वहाँ आप विक्ट्री से पीछे हो जाओगे, क्योंकि वो ब्लॉकेज क्रिएट कर रहा है। आपको बोला जा रहा है डिवाइन से कनेक्ट होंगे तभी आप उस पाथ पर चल पाओगे, क्योंकि जहाँ आप स्टक हो रहे हो कि नहीं दो सिचुएशन में, हम्म, दिमाग चलाओगे ज़्यादा तो सही नहीं चल पाओगे, सही पाथ पर नहीं जा पाओगे।
तो उसके लिए थोड़ा सा रुकने की ज़रूरत है, थमने की ज़रूरत है, मेडिटेट करने की ज़रूरत है। मेडिटेशन इसलिए क्योंकि उससे मन शांत होगा, मन का शोर शांत होगा तो आप डिवाइन से कनेक्ट हो पाएंगे, डिवाइन से कनेक्ट हो पाएंगे तो आप राइट डिसीजंस ले पाएंगे, अपनी थर्ड आई से, अपने इंट्यूशन से, अपनी इनर लाइट से कनेक्ट हो पाएंगे और वही आपके लिए विक्ट्री आ रही है, वही आपके लिए आगे सफलता है, वही आपके लिए आगे अबंडेंस है। चाहे वो आपका करियर है, चाहे वो आपके रिलेशनशिप्स हैं, चाहे कोई भी एरिया है, ठीक है। तो यस GEMINI, ये थी ब्यूटीफुल सी रीडिंग आपके लिए। होप आपको इससे गाइडेंस मिली हो, मिली है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you so much for watching my video. God bless you all. Bye bye.